हलो एवरिवन वेल्कम बैक टू इलेक्रिक नेशन अभी की टाइम पे हम सभी इलेक्रिक कार खाईना चाहते हैं लेगिन यहाँ पे मेली तीन प्रॉब्लम्स हैं एक तो इनकी लिमिटेड अवलेबिलिटी दूसरी इनकी हाई प्राइस और तीसरी इवीज की रेंज अंग्ज अवलेबिलिटी और हाई प्रैजिंग की इशू तो आगयाने वाले टाइम पे लोकल मैनुफेक्ट्रिंग से काफी हद तक स्वाल्व हो जाएगी लेकिन रेंज अंग्जाइटी का क्या कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जिनकी कार में अगर 500 किलोमेटर रेंज हो तब भी उन् इन्होंने एक ऐसी इलेक्रिक कार बनाई हैं जो की सोलर से भी चार्ज हो सकती है ये कार काफी ज्यादा एनर्जी वीशेंड भी है इस कार की रूफ में जो सोलर पैनल्स लगे हैं वो पर डे करीब 73 किलोमेटर चलने जितना इलेक्रिसिटी प्रेड्यूस कर सकते हैं प्लस यहां पर 60 किलो वाट अवर की लिथिया मायन बैटरी है ये कार सिंगल चार्ज में अप्टू 725 किलोमेटर का रेंज देती है परफॉमेंस इस कार की काफी ज्यादा देशेंट है 0-100 की स्पीड ये कार लेज दन 10 सेकेंड में चीव कर सकती है अंदर के इंटीर काफियत तक टैसला की याद दिलाते हैं जहां पर हमें एक बड़ी सी स्क्रीन मिलती है जिस पर आप क्लाइमेट कंट्रोल मेडिया इन्फोटेमिन सिस्टम जीपियस मैप जैसे फीचर को यूज कर सकते हैं ये कार बहुत ज्यादा दूर नहीं है 2022 के फर्स्ट हाफ से कंपनी इसका प्र स्टेश्टिक्रल औप्शन है फर्डे आपको 73 किलोमेटर की डेंज सोलर से मिल रही है और ऐसा थोड़ी है कि आप प्रडे 73 किलोमेटर ड्राइव करोगे हो सकते हैं आप दिन में 50 किलोमेटर करो और आपकि जो बाकी 23 किलोमेटर की रेंज है वह आप अगले दिन के लिए कर सकते हो वैसे भी इसकी बैटरी का एपसिटी तो अच्छी है तो एक तरीके से आप बोल सकते हो कि ये चार्ज फ्री कार है वी होप आगे आने वाले टाइम पे इंडिया में भी कोई ऐसी इलेक्टरिक कार लॉंच होगी जो सोलर से चार्ज हो जाए तो इस वीडियो में इतना ही वीडियो इंफर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर दो इलेक्टरिक वीकल्स में इंट्रेस्ट है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो मैं मिलता हूँ अब आपसे अपनी अगले वीडियो में